नमस्कार दोस्तों आज हम सुनेंगे कैसे एक बुढिया माईने ठगा शिवजी को ये बात बहुत ही पुरानी है एक गाउं में जिसका नाम महिपाल पुर्था एक अंधी बुढिया रहती थी वह शिवजी की परम भक्त थी आँखों से भले ही दिखाई नहीं देता था परंतु वह सुभै शाम शिवजी की बंदगी में मगन रहती शिवजी बुढिया की भक्ती से बड़े प्रसन हुए उन्होंने सोचा यह बुढिया नित्य मेरा स्मरण करती है परंतु बदले में कभी कुछ नहीं मांगती भक्ती का फल तो उसे मिलना ही चाहिए ऐसा सोचकर शिवजी एक दिन बुढिया के सम्मुक प्रकट हुए और बोले माई तुम हमारी सच्छी भक्त हो जिस शद्धा वे विश्वाश से हमारा स्मरण करती हो हम उससे प्रसन है अतह तुम जो बरदान चाहो हमसे मांग सकती हो बुढिया बोली प्रभू मैं तो आपकी भक्ती प्रेम भाव से करती हूँ मांगने का तो मैंने कभी सोचा ही नहीं अतह मुझे कुछ नहीं चाहिए शिवजी पुनह बोले हम वरदान देने के लिए आए हैं बुढिया बोली मुझे मांगना तो नहीं आता अगर आप कहें तो मैं कल मांग लूँगी तब तक मैं अपने बेटे वे बहु से भी सलहा कर लूँगी शिवजी कल आने का वादा करके लूट गए बुढिया का एक पुत्र वे बहु थे बुढिया ने सारी बात उन्हें बता कर सलहा मांगी बेटा बोला मा तुम शिवजी से धेर सारा पैसा मांग लो हमारी गरी भी दूर हो जाएगी सब सुख चैन से रहेंगे बुढिया की बहु बोली नहीं आप एक सुन्दर पोते का वरदान मांगें वईश को आगे बढ़ाने वाला पी तो चाहिए बुढिया बेटे और बहु की बाते सुनकर असमंजस में पढ़ गई उसने सोचा यह दोनों तो अपने अपने मतलब की बाते कर रहें हैं बुढिया ने पड़ोसियों से सलहा लेने का मन बनाया पड़ोसन भी नेक दिल थी उसने बुढिया को समझाया कि तुम्हारी सारी जिंदगी दुखों में कटी है अब जो थोड़ा जीवन बचा है वह तो सुक से व्यतीत हो जाए धन और पोते का तुम क्या करोगी अगर तुम्हारी आखे ही नहीं है तो यह संसारी कवस्तुएं तुम्हारे लिए व्यर्थ हैं अतह तुम अपने लिए दोनों आखे मांग लो बुढिया घर लोटाई बुढिया और भी सोच में पड़ गई उसने सोचा कुछ ऐसा मांग लूँ जिससे मेरा, बहू, वे बेटे सब का भला हो ऐसा क्या हो सकता है बुढिया कभी कुछ मांगने का मन बनाती तो कभी कुछ पर अंतु कुछ भी निर्धारित ने कर सकी दूसरे दिन शिवजी पुनह प्रकट हुए और बोले, आप जो भी मांगेंगे वह हमारी कृपा से हो जाएगा यह हमारा वचन है शिवजी के पावन वचन सुनकर बुढिया बोली यदि आप मुझसे प्रसन हैं तो कृपा मुझे मन इच्छित वर्दान दीजिए मैं अपने पोते को सोने के गिलास में दूद पीते देखना चाहती हूं बुढिया की बाते सुनकर शिवजी उसकी सादगी मैं सरलता पर मुस्कुरा दिये बोले, तुमने तो मुझे ठग ही लिया है मैंने तुमें एक वर्दान मांगने के लिए बूला था परन्तु तुमने तो एक वर्दान में ही सब कुछ मांग लिया तुमने अपने लिए लंबी उम्र तथा दौनों आखे मांग ली है बेटे के लिए धन वे बहु के लिए पोता भी मांग लिया पोता होगा, धेर सारा पैसा होगा तभी तो वे सौने के गिलास में दूद पियेगा पोते को देखने के लिए तुम जिंदा रहोगी तभी तो देख पाओगी अब देखने के लिए दो आखे भी देने ही पड़ेंगी फिर भी वे बोले जो तुमने मांगा ये सब सत्य होगा यू कहकर शिवजी अंतर ध्यान हो गए कुछ समय पाकर शिवजी की क्रपा से बुढिया के घर पोता हुआ बेटे का कारोबार चल निकला और बुढिया की आँखों की रोशनी वापस लोटाई बुढिया अपने परिवार सहित सुख पूरवक जीवन व्यतीत करने लगी तो दोस्तों इस प्रकार से एक बुढिया ने शिवजी को आखिर में ठग ही लिया इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इने पहुँचा कर तर्म लाप राप्त कर सकें